हेलो दोस्तों दोस्तों मैं अभी अभी sam bahadur नाम की मूवी को देखकर लौट कर आया हूँ, डायरेक्टेड बाय मेघना Gulzar. And as we all know Vicky Kaushal हमको सैम मानेकशॉ के किरदार में देखने को मिलते हैं। sam bahadur भी उनको कहा जाता था एंड sam bahadur इंडिया के पहले फील्ड मार्शल थे एंड उनकी ज़िंदगी यार मतलब बहुत ज़्यादा इंस्पायर करती है लोगों को आज भी एंड वो इंडिया के ग्रेट सोल्जर कहे जाते हैं। एंड टू बी ऑनेस्ट भाई मैं उनकी वजह से इस मूवी को देखने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था, मतलब बहुत ज़्यादा। एंड ऑनेस्टली भाई ये फिल्म हमको उस लेवल का कुछ भी नहीं दे पाती भाई, कुछ भी यहाँ पर अच्छा नहीं मुझे देखने को मिला। मतलब देशभक्ति की भावना क्या होती है या पैट्रियोटिज्म क्या होता है या एक मूवी को देखते हुए आपको गूज़ बम्प्स आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं। इस फिल्म को अगर मैं बायोग्राफी के तौर पर कहूँ तो सबसे कमज़ोर फिल्म कहूँगा, क्योंकि इसमें कुछ भी बहुत अच्छा नहीं है। यहाँ पर हमको जो कुछ भी अच्छा देखने को मिला वो सिर्फ है Vicky Kaushal एंड उनकी एक्टिंग, उनकी परफॉर्मेंस। उसके अलावा इस फिल्म में मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लगा। ना तो कास्टिंग अच्छी है, ना डायरेक्शन अच्छा है, ना राइटिंग अच्छी है, ना स्क्रीन प्ले उतना एंगेजिंग है, उतना इंटरेस्टिंग है। मतलब फर्स्ट हाफ में तो ये हाल था कि मूवी से आप बार बार डिस्कनेक्ट हो जाओगे, थोड़ा बहुत देर के बाद आप इन्वेस्ट होना शुरू हो गए एंड दोबारा से आप डिस्कनेक्ट हो जाओगे एंड इस तरह से धीरे धीरे करके इंटरवल आ गया मूवी का। एंड भाई उसके बाद मैं थोड़ा एंगेज होना शुरू हुआ इंटरवल के बाद, उसके बाद मुझे मूवी थोड़ी एंगेजिंग लगी। लेकिन यहाँ पर जो प्रॉब्लम है, जो चीज़ें मुझे अच्छी नहीं लगी वो है इसकी राइटिंग, इसका स्क्रीन प्ले। एंड यहाँ पर मतलब मूवमेंट के नाम पर तो कुछ भी नहीं है। मतलब पूरा हॉल जो था, मतलब एक दो सीन ही, ही थे Vicky Kaushal के, एक दो डायलॉग ही थे जब लोगों ने तालियां बजाई, सीटियाँ बजाई। बाकी उसके अलावा तो लगभग पूरे टाइम पे लोग शांत बैठे थे, अपने फ़ोन की तरफ देख रहे थे एंड कुछ तो बतिया रहे थे, बतिया रहे थे मैं ये कह रहा हूँ। भाई कुछ भी यहाँ पर अच्छा नहीं है। एंड चीज़ें यहाँ पर जो हैं, जो घटनाएं यहाँ पर देखने को मिली हैं, जैसे वर्ल्ड वॉर टू हो या फिर 1948 में जो इंडिया पाकिस्तान के बंटवारे के बाद जो कुछ भी हुआ, या फिर और जो चीज़ें हैं वो उन सबको बहुत कम टाइम में दिखा गया दिखाया गया। जैसे कि इसका एग्जाम्पल हम यूँ दे सकते हैं कि जैसे कोई बंदा है वो किसी सर्कस के सामने से गुजरा, तो भाई वो गुजरा एंड उसने एक नज़र सर्कस में अंदर ऐसे करके देख लिया एंड वो चला गया। तो मतलब उतना ही हमको थोड़ा थोड़ा दिखाया गया इन सारी घटनाओं के बारे में, जबकि 1971 उसके बारे में हमको काफ़ी डिटेल में दिखाया गया। एंड ऐसा लगता है कि जैसे उनका प्राइम फोकस वही था 1971। एंड उसके अलावा जो चीज़ें थी उनको बस यूँ लगा कि ये ज़रूरी है तो थोड़ा थोड़ा दिखा दो, एंड मेन मुद्दा तो हमारा वही है 1971, उसी को हमको दिखाना है कायदे से। तो ये मुझे लग रहा था। बाकी यार चीज़ें मुझे यहाँ पर उतनी अच्छी नहीं लगी। एंड ये मूवी भाई मुझे क्या लगता है, वैसे तो मुझे डायरेक्टर्स के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है, मैं नहीं कहता कि मैं बहुत ज़्यादा होशियार हूँ, लेकिन मुझे ये लगता है कि इस मूवी को डायरेक्ट करना चाहिए था आदित्य धर को। उन्होंने, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो उन्होंने उरी मूवी को डायरेक्ट किया था। उन्होंने उरी मूवी बनाई थी जो कमाल की फिल्म थी, आज भी देखने में मज़ा आता है। एंड उस मूवी को देखते हुए आपको पता चलेगा कि एक्चुअली गूस बम्प्स होते क्या हैं। इस मूवी में तो मुझे मतलब मुझे खुद को एक सिंगल ऐसा मोमेंट देखने को नहीं मिला जब मेरा ताली बजाने का मन के मन करे या अंदर से मुझे चिल्लाने का मन करे मूवी हॉल में, या गूस बम्प्स आए आपको।
कोई बात नहीं है, मतलब बहुत सारी चीज़ें तो ऊपर से निकल जाती हैं, बहुत सारी चीज़ें तो समझ में नहीं आती हैं, बहुत सारी चीज़ों को तो मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस मूवी में बहुत अच्छे से डिटेलिंग पर काम करना चाहिए था। ये जो कैरेक्टर थे sam bahadur, उनकी ज़िंदगी पर बहुत डिटेल में बायोग्राफी बननी चाहिए थी, बहुत कायदे से बननी चाहिए थी। फिर भले ही वो लंबी हो जाती, लेकिन ये ज़रूरी था कि वो अच्छी बनकर निकलती। तो ढाई घंटे की ये फिल्म बना के रख दी उन्होंने, जिसमें कुछ भी नहीं है। बस ये ऐसे था कि जैसे एक फिल्म शुरू हुई एंड शुरू होकर चलते जा रही चलते जा रही है, आप कभी इन्वेस्ट हो पाते हो, कभी इन्वेस्ट नहीं हो पाते हो, एंड कभी कभी आप फ़ोन भी देखने लगते हो, एंड कब मूवी खत्म हो जाती है आप ये कहोगे कि अच्छा ये अब चलो खत्म हो गई, चलो ठीक है अब हम जा रहे घर पर। तो ये वाला आलम था इस मूवी को देखते हुए। मतलब मुझे ऑनेस्टली कहीं पे भी मज़ा नहीं आया। Vicky Kaushal अगर इस फिल्म में ना होते तो ये कचरे का ढेर होता। ना राइटिंग अच्छी है, ना ट्रीटमेंट अच्छा है, ना पोटेंशियल अच्छा है। मतलब पोटेंशियल को तो ये कह लो कि बहुत अच्छा, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल था, लेकिन वो यहाँ पर हमको दिखा नहीं पाए, वो न्याय नहीं कर पाए इस बायोग्राफी के साथ। एंड कुछ भी बहुत अच्छा इस फिल्म में मुझे देखने को नहीं मिला। एक बायोग्राफी के तौर पर कुछ हमको ऐसा दिखाओ कि लोग इंस्पायर हों इस फिल्म को देखकर, उस उन इंसान के बारे में और ज़्यादा जानने को लोग इंस्पायर हों, उनको मन करे कि मुझे इस इंसान के बारे में और ज़्यादा पढ़ना है। तो इसके इसमें तो भाई कुछ भी खास नहीं था। ऑनेस्टली एक तरीके से बोरिंग फिल्म थी। एंड यहाँ पर मुझे कुछ भी उतना अच्छा देखने को नहीं मिला, ना तो गाने उतने अच्छे हैं, ना म्यूजिक उतना अच्छा है, ना कुछ, ना एक्शन ज़्यादा है, ना गूफ बम्स नाम की कोई चीज़ है, ना कुछ भी ऐसा कि ताली मारने का मन करे। तो भाई क्या ही है, जो भी है Vicky Kaushal ही Vicky Kaushal एंड Vicky Kaushal के अलावा यहाँ पर कुछ भी अच्छा नहीं है। एंड इंदिरा गांधी के किरदार में हमको फातिमा सना शेख देखने को मिलती हैं। एंड टू बी ऑनेस्ट भाई, लोगों का कोई कुछ भी टेक हो, मुझे वो कैरेक्टर पसंद नहीं आया। मतलब फातिमा सना शेख ने जो प्ले किया है वो उनके उनकी पर्सनैलिटी पे मुझे वो शूट करता हुआ मतलब मुझे फील नहीं आया कि ये कुछ अच्छा हो सकता है। एंड एक चीज़ और है कि ये मूवी आपको पूरी तरह से कहीं पे भी हुक एंड वो करके नहीं रख पाती। मतलब कहीं पे भी वो वाली बात ही नहीं है कि आपको लगे कि अब मैं इस मूवी की दुनिया में पूरी तरह से खो गया हूँ और अब मुझे मज़ा आ रहा है। ये वाली चीज़ें इस फिल्म में है ही नहीं। तो ये है। बाकी कहानी तो लगभग सब लोगों को पता ही होगी ना, जिनको नहीं पता है तो बायोग्राफी है, आप देख लेंगे तो आपको पता चल ही जाएगा। एक कैरेक्टर के आगे पीछे घूमती है जिनको इंडिया का ग्रेट सोल्जर कहा जाता है। तो बाकी एक्टिंग की मैं बात करूँ तो Vicky Kaushal का ही काम मुझे यहाँ पर बहुत अच्छा लगा। एंड Vicky Kaushal के अलावा यहाँ पर मुझे कास्टिंग ही पसंद नहीं आई। एंड मेघना गुलजार की केवल दो ही फिल्में मुझे पसंद आई हैं, पहली तलवार थी एंड दूसरी राजी थी। राजी फिल्म में मतलब बहुत अच्छे इंटेंस थ्रिलिंग मोमेंट थे, तो वो दोनों फिल्में मुझे पसंद आई। एंड उसके अलावा मुझे उनका काम कभी पसंद नहीं आया भाई। उन्होंने ज़्यादा फिल्में बनाई नहीं, लेकिन जो भी बनाई मुझे कभी पसंद नहीं आया उनका काम। तो ये है, इस फिल्म को आदित्य धर को बनाना चाहिए तो मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि उन्होंने उरी फिल्म हमको बना कर दी है। तो ये गलत हो गया कुछ, ये मतलब मुझे मूवी जमी नहीं। जो जो एक्सपेक्टेशंस, जो ग्रेट एक्सपेक्टेशंस मैं लेकर गया था इस फिल्म के लिए, पूरी तरह से डिसअपॉइंट करती है, क्योंकि writing, screen play, story telling, execution, presentation मुझे ज़रा भी अच्छा नहीं लगा। तो ये बस एक्टिंग है, अच्छी है, ये है, चाहे तो देख सकते हैं एंड चाहे तो फैमिली को लेकर भी जा सकते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि आपकी फैमिली या आप अंत तक इस मूवी को जगते हुए देख पाएँ। हो सकता है कि आप मूवी के बीच में ही सो जाएँ।
तो ये है मेरी तरफ से just two and half star out of five इस फिल्म के लिए। पाँच दस में से अगर आप पूछें, लोग पूछेंगे कि दस में से कितना दोगे, तो मैं दस में से केवल पाँच ही देना चाहूँगा। देखी है लिख के बताना एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। एंड वेरी डिसअपॉइंटिंग यार। This is NiteshAnand, thank you and good night.